Hello all my dear students, I have already uploaded two parts of this chapter, दो वीडियो इस chapter के मैं already upload कर चुका हूँ, यह आपका third part है आपके chapter जिसका name है, Who did Patrick's homework? दो part मैंने upload कर चुका हूँ, यह third part है और last part है, हम chapter की जो summary है वो इस part के अंदर complete कर लेंगे, हमने आपकी book के six stanza तक, six paragraph तक complete कर लिया था, आज हम paragraph number seven से start करेंगे, so let's start from here, हमने six paragraph में देखा था की थोड़ा सब्सकूरीड कर लेते हैं, last की two lines, I need books, more and more books, and you can help me read them too, तो वो जो elf था, वो जो थोटा बोना था, वो Patrick को कहता की मेरे को किताबें चाहिए, और किताबें चाहिए, और मुझे तमारी मदद भी चाहिए, अब बढ़ते हैं paragraph number seven, as a matter of fact, every day in every way, that little elf was a nag, Patrick was working harder than ever, and was it a drag, अब क्या हुआ भाई, बास्तम में न, परते एक दिन, हर त्रह से बोना तंग करने वाला बन गया, डेली उसको बुक मांगता, कभी कहता है मेरी help करो, मेरे को मैट नहीं आता, मेरे को ये meaning नहीं आता, मेरे पास बैठो, मेरे को समझाओ, अब Patrick तो free रहना चाहता था, बट हो कह रहा है, यहां पर opposite हो रहा है, वो बोना बारवर्व को demand करता है, जो मेरे को ये समझाओ, वे समझाओ न, तो little elf was a nag, nag क्या होता है, nag जो मैंने की, अबाउ, जो तंग करने वाला आप करे, तो तंग करने वाला, आप side में meaning देख सकते हो, यहां पर, nag, nag, one, who travels someone all the time, by complaining and asking them to do something, एक ऐसा बंदा, जो हमेशा परिशान करता है, किसी को बार बार कम्प्लेन करके, जहां पर बार बार कुछ ना कुछ पूछ कर, उसको कहते हैं nag, तो इस meaning को remember रखना nag, Patrick was working hard, harder than ever, and was it a drag, अब कहीं पैट्रिक, पहले से कहीं गुना ज्यादा मैनत कर रहा था, पहले तो वो पढ़ता ही नहीं था, अब किसी ना किसी तरीके से, वो involved है अपने homework के अंदर, तो कहीं ने वो hard work कर रहा है, और it was a drag, पर यह काफी उबाओ भी था, अब ब्रेग, इसका मीनिगा आप देख लिजिए, साइग में, ड्रेग, एन इनिफमल वर्ड है, इसका मीनिग गुता है, जिसका मीनिग गुता है, something dull and uninteresting, तो कहीं बड़ा उसके लिए वो, लाइक की नहीं करता, पैट्रिक डिदेंट लाइक डू हूंवर्क अब पैट्रिक क्या कर रहा था यानि कि रातों को जागता देर तक क्योंकि उस एल्फ को समझाता कि मैस में क्या करना है इसका क्या आएगा अब इतना जादा तो कभी पड़ा ही नहीं था थी और गोइं टू स्कूल जाता तो उसकी आँखे कैसी होती थी पफड यानि कि सूजी हुई और बलरी यानि कि बलर होता न डूंदला साज यानि कि आँखों में नीद होना ऐसी क्योंकि यह बहुत ज़्यादा हार्डवर कर रहा है बाट उसको खुद को पता नहीं है ना पैट्रिक को पैट्रिक तो यही सोचता ही कि वो बोना मेरा होंबर करके दे रहा है तो अब पढ़ते हैं पैराग्राफ नमबर एट अब स्कूल का आखरी दिन आ गया लास्ट डे और अब वो एल्फ जनी कि वो छोटा बोना अब फ्री था जाने के लिए क्योंकि शर्त यह लगी थी ना कि तू मेरा होंबर कर दे पूरा फिर तू जा सकता है क्योंकि वो बिल्ली से उसको पीठा छुड़वाया था पैट्रिक ने और रही बात होंबर की अब वो भी कंप्लीट हो चुका था तो वो जो छोटा बोना था ओमरग पूरा हो गया शर्त पूरी हो गई तो वो क्वाइटली एंड स्लाइली स्लाइली क्या होता है साइड में मीनिंग लिखा हुआ है सिक्रेटली यह बिना बताय हुए गर के पिछले डोर से चला गया अब आते हैं पैराग्राफ नंबर नाइन पैट्रिक गॉट इस एग एस यानि कि पैट्रिक ने अपनी जो एग रेड उसको चाहिए थी वो मिल चुकी है क्योंकि इसका होमर्ग पूरा हो चुका है ठीक है पैट्रिक ने क्या गॉट किया एग रेड इस क्लासमेट वर अमेजड उसके जो क्लासमेड थे सह पाठी थी वो कहते हैं एकदम से अमेजिंग सप्राइज होगे भी इसने एग रेड कैसे आसल कर लिए तो पढ़ता तो थ ठानी नलाइक था नाalayक ठाना उलस्टा चांटे के लिए पढ़न परेज करना ऊणिस पैरंट्स और उसके माता-पिता डे वंडर्ड वैड हैपन तो पैट्रिक वोओ तो एकदम से वनडर्ड इसे पर हरान थी कि आखिर में Patrick के साथ ऐसा हुआ क्या है इसने ए ग्रिड ले ली यह तो पढ़ता था ही नहीं तो कि गरवालों को तो पता ही होता है न कि मारा बच्चा गर पर कितना पढ़ता है He was now the model kid तो Patrick अब क्या बन चुका था model kid model kid जैने कि एक बढ़िया intelligent student you can see cleaned his room वो अपना रूम साम खुद करता है did his chores गर के जितने भी काम है वो खुद करता है chores chores होता है गर का गरे लुका रहे हम कहते हैं ना home chores या फिर home chores लुका रहे was cheerful वो खुश रहता never rude कभी भी वो rude behavior नहीं करता behave नहीं करता like he had developed a whole new attitude ऐसा लग रहा था कि उस ने तो पना पूरा रिवया पूरा attitude ही change कर लिया तो अब इस chapter का last paragraph number 10 you see in the end Patrick still thought he had made that tiny man do all his homework तो यहां पर अब जो इस chapter के जो writer है story writer इनका नाम है नीचे लिखा हुआ है crawl मूरे यह हमको बता रहे हैं कि आखिर में end तक Patrick यही सोचता है कि उसने अपना homework किस से करवाया उस elf से उस bonnet से उस teeny man से और ध्यान रखना आपको अब इस paragraph में आपके एक question का answer मिलने बाला है आपके chapter का name क्या था who did Patrick's homework कि Patrick का homework किस ने किया अब यही पर साफ साफ शब्दों में हम read करेंगे writer खुद हमें बताएगा but I will share a secret तो writer हमें कह रहा है कि मैं एकना secret एक रहसे आपके साथ share कर रहा हूं just between you and me जो सिर्फ आपको पता है और मेरे को पता है it wasn't the elf Patrick had done it himself तो writer ने यहाँ पर साफ साफ हमें बता दिया वो कहता कि यह हमर किया था यह उस bonnet ने नहीं किया यह सारे का सारा हमर कहीं ने कहीं Patrick ने खुद ने किया है उसने तुर्फ लिखने का काम किया writing का तो this was the answer this is the answer of your chapter name who did Patrick homework now you can give the answer you can see Patrick's homework was done by Patrick elf did not did his homework तो यह था आपका chapter हमने पूरी summary complete कर ली है अब next part के हम इसके question answer को discuss करेंगे so if you are new here then you can subscribe my channel and press the bell icon thank you for watching bye bye